Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ फिर से एक और नई रीडिंग। और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि आपको दर्द धोखा देकर आपके पर्सन अब किस हाल में है। ठीक है गाइस, बस आपको यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान रखना है, ये जो भी रीडिंग होने जा रही है वो जनरल, कलेक्टिव और एक टाइमलेस रीडिंग होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड यहाँ पर रीडिंग होने जा रही है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, यानी कि लड़का लड़की कोई भी ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड यहाँ पर रीडिंग होने जा रही है। ठीक है, बस इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। और चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन अब किस हाल में है, आपको धोखा देकर, आपको दर्द देकर अब उनका क्या हाल है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए अब क्या हाल है मेरे व्यूअर्स के पर्सन का। First one is friendliness. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए अब कैसा हाल है मेरे व्यूअर्स के पर्सन का, उनको धोखा देकर, दर्द देकर क्या ऐसा हाल है उनका। Moment to moment, outsider. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए अब कैसा हाल है मेरे व्यूअर्स के पर्सन का, को धोखा देकर, ये दर्द देकर। Beyond illusion. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए अब कैसा हाल है व्यूअर्स के पर्सन का, उनको धोखा देकर, दर्द देकर। Flowering, very nice. सबसे पहले मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नंबर 2 बहुत इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है, यानी कि फरवरी मंथ। ठीक है, यानी कि हो सकता है आपका रिश्ता अपने पर्सन के साथ 2 सालों का हो और 2 महीने से आप लोग नो कॉन्टेक्ट की सिचुएशन फेस कर रहे हो, या फिर यहाँ पर ये भी चांसेस हैं कि आपका रिश्ते को तो बहुत समय हो गया है लेकिन आप अपने पर्सन से 2 साल से नो कॉन्टेक्ट की सिचुएशन फेस कर रहे हो। या फिर यहाँ पर ये भी चांसेस हो सकते हैं फरवरी मंथ जो अच्छे या बुरे किसी भी वे में आपसे इस तरह से जुड़ गए हैं जो आप अपने मन से, जहन से निकालना भी चाहते हो तो वो निकल नहीं पा रहे हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पर ये चांसेस दिखाई दे रहे हैं गाइस, आप जिस पर्सन से डील कर रहे हो वो टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन यानी कि वृषभ, कन्या एंड मकर राशि के हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इसकी स्ट्रॉन्ग एनर्जीज आई है। वैसे TAROT से हम और क्लियर करेंगे कि आपके पर्सन की एनर्जीज क्या है, ठीक है, आपकी या आपके पर्सन की। ठीक है गाइस, सबसे पहले अगर आपके पर्सन आपके बारे में अब कैसा सोचते हैं तो मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन को अब आपकी बेहद ज़्यादा याद आ रही है।
आपके साथ इनके जो भी पास्ट के पल थे जिसमें आप दोनों खुश रहते थे, आप दोनों के चेहरे पे स्माइल आती थी, आप दोनों एक दूसरे के साथ कंफर्ट फील करते थे, दोनों एक दूसरे की केयर करते थे, वो बातें, वो पल आपके पर्सन को यहाँ पर याद आ रहे हैं। यानी कि वो पल जिसमें बेसिकली आपकी लाइफ में खुशियाँ थी, फूल थे, स्माइल थी, ये सब चीज़ें थी, वो चीज़ें इन्हें याद आ रही है। दूसरा, इन्हें आपके साथ अपनी दोस्ती बहुत ज़्यादा याद आ रही है कि कैसे आप लोग की दोस्ती की शुरुआत हुई, कैसे आप इस रिश्ते में आए, क्या क्या बातें आप लोगों के बीच में हुआ करती थी, वो चीज़ें इन्हें बहुत ज़्यादा याद आ रही है। यानी कि अगर आपका सवाल यहाँ पर ये उठता है कि क्या मेरे पर्सन इतना लंबा समय हो गया, क्या ये मुझे याद करते भी हैं या नहीं करते हैं, तो जी हाँ, आपके पर्सन के दिल में, जहन में आप अभी भी हो और कहीं ना कहीं ये आपको अभी तक नहीं भूले हैं। और इनफैक्ट आपके पर्सन के लिए ना आपको भुलाना भी नामुमकिन जैसा बन गया है, यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं। ठीक है, बेसिकली आपके पर्सन को ऐसा लगता था जब ये आपके साथ थे तो कि आप ना बहुत सपोर्टिव टाइप की पर्सनैलिटी हो, यानी कि सामने वाले पर्सन को इमोशनली बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने के गट्स वो आप में क्वालिटी थी। ये चीज़ों को आपके पर्सन बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं। उसके अलग आपके पर्सन ना विद this friendliness card आपके साथ अपने उसी प्यार की नई शुरुआत भी करना चाहते हैं, अपने रिलेशनशिप में दोस्ती चाहते हैं, वही जो आप लोगों के बीच में पहले जो दोस्ती हुआ करती थी वो भी ये चाहते हैं। यानी कि ओवरऑल ये इस रिश्ते में एक पॉजिटिविटी चाहते हैं आप लोगों के रिश्ते में, चाहे फिर वजह आप लोगों के बीच में दूरियों की कोई भी क्यों ना हुई हो, लेकिन ये इस रिश्ते में चाहते हैं कि आप लोगों का फिर से रीयूनियन हो जाए और आप लोग फिर से मिल जाओ, फिर से वही फ्रेंडशिप, वही साथ आप लोगों का हो जाए। उसके अलग यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है with this moment to moment and the outsider card, आपके पर्सन बेसिकली ना अब अपने आप को, जब आपसे ये दूर हो गए, आपको इन्होंने दर्द दिया, दुख दिया, जो भी आपको तकलीफें दी इन्होंने, उसके बाद अब आपके पर्सन बहुत ज़्यादा अपने आप को अकेला फील कर रहे हैं। अब इन्हें ऐसा लग रहा है बेसिकली कि ये अब स्टक हो गए हैं, आइसोलेट हो गए हैं और एक ऐसी सिचुएशन में अटक के रह गए हैं जिससे अब निकल पाना इनके लिए मुश्किल हो रहा है। बेसिकली अब आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि इन्होंने आपको छोड़ तो दिया, आपको दुख दे तो दिया, लेकिन अब आपके बिना इनका जी पाना बहुत ज़्यादा नामुमकिन सा बनता जा रहा है। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं। आपके पर्सन इस वक्त उस एनर्जीज में ज़्यादा दिख रहे हैं जहाँ पर ये निकलना चाहते भी नहीं है और निकल भी नहीं पा रहे हैं। दोनों चीज़ें हैं। एक होता है कि बंदा या बंदी चाहता भी है निकलना, लेकिन ये निकलना भी नहीं चाह रहे हैं और निकल भी नहीं पा रहे हैं। दोनों चीज़ें इनके साथ हो रही है।
यहाँ पर मुझे ये भी दिखाई दे रहा है, देखो गाइज आपके पार्टनर के साथ क्या हो रहा है ना, ये कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा परेशान है, स्टक हैं, लेकिन अपनी इस सिचुएशन को बहुत ज़्यादा इग्नोर करने का ट्राई कर रहे हैं कि इनके ऊपर इस चीज़ का लोड ना हो, ये इस चीज़ से परेशान ना हो, डिस्टर्ब ना हो। या फिर यहाँ पर ये भी चांसेस हैं कि आपके पार्टनर अपने आप को दिलासा देने के लिए अपने आप को समझा रहे हैं कि जो भी हो रहा है ना वो बेसिकली इनके कंट्रोल में ही हो है, सब चीज़ें इनके कंट्रोल से बाहर नहीं गई हैं, अभी भी इनके कंट्रोल में है, ताकि ये moment to moment step by step चल सके। यहाँ पर कुछ इस तरह की एनर्जीज आपके पर्सन की आई है, ठीक है। ओवरऑल इन कार्ड्स के अकॉर्डिंग तो मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपको दर्द और धोखा देकर आपके पर्सन ना तो आपको भूल पा रहे हैं और ना ये इस स्टक एनर्जी से निकल पा रहे हैं। और देखते हैं TAROT से गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कैसा हाल है मेरे व्यूअर्स के पर्सन का अब इनको धोखा देकर। गाइड कीजिए यूनिवर्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए अब कैसा हाल है व्यूअर्स के पर्सन का, मेरे व्यूअर्स को धोखा देकर अब कैसा हाल है इनका। Two of Swords, Ten of Swords, King of Swords, the Hermit. देखिए मुझे यहाँ पर ना जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ की भी बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जीज दिखाई दे रही है जो आपकी आपके पर्सन की यहाँ पर हो सकती है। उसके अलग वर्गों की एनर्जी भी यहाँ पर है, ठीक है। अगेन नंबर 2 यहाँ पर आया है, यानी कि 2 आपसे बहुत ज़्यादा रिलेट कर सकता है और काफ़ी लोगों को तो हो सकता है 222 नंबर भी दिखाई देता हो, यहाँ पर ये भी चांसेस दिख रहे हैं। देखिए मैंने आपको बेसिकली गाइज यहाँ पर यही बोला था कि आपके पर्सन ने अपने आप को आइसोलेट कर रखा है with this the outsider card, क्योंकि बेसिकली ये आपकी यादों से निकल नहीं पा रहे हैं, आपको भूल नहीं पा रहे हैं, इसीलिए इन्होंने अपने आप को काफ़ी ज़्यादा आइसोलेट कर रखा है। यहाँ पर ये चीज़ दिख रही है। ओवरऑल आपके पर्सन ने इस वक्त में सबसे दूरियां बना रखी हैं with this the hermit card. ये बेसिकली अपने आप को अकेला रखना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं इस वक्त में, उस एनर्जीज में आपके पार्टनर मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं। उसके अलग यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि इस वक्त ना आपके पर्सन से ज़्यादा प्रैक्टिकल पर्सन इस वर्ल्ड में कोई नहीं होगा। बहुत ज़्यादा इन्होंने अपने आप को प्रैक्टिकल बना लिया है और कहीं ना कहीं जो इन्होंने आपको दर्द दिए, दुख दिए, तकलीफें दी हैं, वो चीज़ें आपके पर्सन को अंदर ही अंदर खाए जा रही हैं। इसीलिए आपके पर्सन ने अपने आप को इस दर्द से बचाने के लिए ना इन्होंने अपने आप को प्रैक्टिकल बना लिया, जिसके अंदर किसी तरह की कोई फीलिंग्स है ही नहीं, कोई इमोशंस नहीं है, किसी से ये प्यार नहीं करते हैं, किसी के लिए मर मिटते नहीं हैं, ऐसा इन्होंने बना लिया। और उसके अलग इन्होंने अपने आप को हर्मिट मोड पर भी इसीलिए डाल रखा है ताकि आसपास के लोग इनसे किसी तरह का इनकी love लाइफ को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर कोई सवाल ना पूछ ले। तो किसी को अपने पास आने नहीं दे रहे हैं ताकि इनसे कोई सवाल ना पूछ ले कि भाई आपकी love लाइफ कैसी चल रही है, आपकी रिलेशनशिप कैसी चल रही है, आगे क्या प्लान है, इस वजह से। तो यहाँ पर ये इनकी सबसे ज़्यादा एनर्जीज दिख रही है कि आपके पर्सन को दुख है, तकलीफ है, आपको दुख और तकलीफ देने के बाद, लेकिन इन्होंने इस दुख तकलीफ से बचने के लिए अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल बना रखा है, ठीक है। उसके अलग मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है गाइस, क्योंकि आपके पर्सन आपको दर्द तकलीफ देने के बाद भी आपसे मूव ऑन नहीं कर पाए हैं, इसी वजह से ये आज भी अपने आप को एक क्रॉस रोड पर ही फील कर रहे हैं कि आज भी ये एक डिसीजन नहीं ले पाए हैं कि इन्हें करना क्या है। और कारण मैं बता चुकी हूँ, जब आपसे मूव ऑन नहीं कर पाए तो आज भी ये उसी डेडलॉक पे खड़े हैं, कन्फ्यूज़न में खड़े हैं कि किस ऑप्शन को ये सेलेक्ट करे, किसकी तरफ बढ़े। यहाँ पर ये चीज़ है, यानी कि आपके पर्सन के सामने इस वक्त में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल चल रहा है कि इन्हें किस तरफ बढ़ना है। उसके अलग आपके पर्सन क्योंकि एक ऑप्शन की तरफ पूरी शांति के साथ, पूरी क्लियरिटी के साथ नहीं बढ़ पा रहे हैं, इसीलिए इनके मन में बहुत ज़्यादा बेचैनी चल रही है। इन्हें ऐसा लग रहा है कि इनकी love लाइफ ना सुलझी नहीं है, चाहे कुछ भी हुआ हो, चाहे ये निकल ही गए हो आपकी एनर्जी से, लेकिन अभी भी इनकी love लाइफ सुलझी पूरी तरह से नहीं है जिससे कि ये आराम से सुकून से सो पाए। क्योंकि सोते हैं तो आपके पर्सन को ऐसा ही लगता है कि इनके पीछे बहुत सारे खंजर घोंपे जा रहे हैं, और या फिर इन्होंने किसी के बैक के पीछे इतने खंजर घोंप दिए हैं जिसके बाद इन्हें नींद नहीं आ रही है। तो आपके पार्टनर का ये हाल हो रहा है आपको दुख और दर्द पहुंचाने के बाद कि इन्हें भी अब सुकून नहीं मिल पा रहा है, इन्हें भी अब सुकून भरी शांति भरी नींद नहीं मिल पा रही है, और ये आपको ये दर्द देकर इस दर्द को भी भुला नहीं पा रहे हैं। इनके लिए ये दिया हुआ दर्द भी नामुमकिन जैसा बन गया है। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं, इसीलिए अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल बना रखा है, अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा इग्नोर करने की कोशिश में लगे हुए हैं आपके पर्सन। यहाँ पर ये चीज़ है, ठीक है। चलिए और देखते हैं। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए अब कैसा हाल है मेरे व्यूअर्स के पर्सन का, उनको ये धोखा ये दर्द देने के बाद।
<laughs> यही हाल होना था आपके पर्सन का। Seven of Pentacles, the World. Guide कीजिए यूनिवर्स, बताइए अब कैसा हाल है व्यूअर्स के पर्सन का ये धोखा और दर्द देने के बाद। Eight of Pentacles, guide कीजिए यूनिवर्स, बताइए अब कैसा हाल है इनका। The Chariot, the Moon. Guide कीजिए यूनिवर्स, बताइए अब कैसा हाल है इनका। Seven of Wands, guide कीजिए यूनिवर्स, बताइए अब कैसा हाल है व्यूअर्स के पर्सन का ये धोखा देकर, दर्द देकर। टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड फिर से आया है गाइस आप लोगों की रीडिंग में, यानी कि आपके पर्सन इस वक्त में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं, दो सिचुएशन के बीच में बहुत ज़्यादा जगल कर रहे हैं। कुछ इस तरह की एनर्जीज आपके पर्सन की आई है, यानी कि अगेन 2 नंबर जो किसी ना किसी तरह से आपसे रिलेट कर सकता है। नंबर 7 भी मुझे आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है। हो सकता है आपका रिश्ता 7 सालों का हो और उस 7 साल के रिश्ते में आपको 7 महीने, 2 महीने या फिर 2 साल हो गए हैं नो कॉन्टेक्ट की सिचुएशन को फेस करते करते, या फिर जुलाई मंथ जो अच्छे या बुरे किसी भी वे में आपकी लाइफ से, आपकी ज़िंदगी से जुड़ गए हैं, जो आप निकालने से भी नहीं निकल पा रहे हो। बेसिकली गाइज मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपको यूँ दर्द और यूँ धोखा देने के बाद आपके पर्सन की ज़िंदगी भी कुछ शांति भरी नहीं है। मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपको यूँ धोखा और दर्द देने के बाद ना आपके पर्सन की लाइफ भी पूरी तरह से सेट तो बिल्कुल नहीं है, यानी कि इन्हें भी बहुत सारे कंपटीशन, बहुत सारे स्ट्रगल, बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह की एनर्जीज आई है। बेसिकली आपके पर्सन की लाइफ ना इस वक्त में ऐसी चल रही है, जितना ये कंट्रोल हुआ हुआ समझते थे, जितना अपनी कमांड अपनी लाइफ पर ये समझते थे ना, उतनी इनकी कमांड अपनी ज़िंदगी पर नहीं रह गई है। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं, यानी कि जिस भी तरफ आपके पर्सन मेहनत करते हैं, काम करते हैं, चाहे फिर वो रिलेशनशिप को लेकर हो, चाहे अपनी ग्रोथ को लेकर हो, वहाँ पर आपके पर्सन को सिर्फ और सिर्फ चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं और एक ऐसे चैलेंजेस जिसमें इन्हें सक्सेस भी नहीं मिल रही है। यहाँ पर ये चीज़ें ज़्यादा दिख रही हैं। आपके पर्सन कहीं ना कहीं बस सोचते रह जाते हैं कि इनके साथ ऐसा क्या हो रहा है, इवेल्युएट करते रह जाते हैं किस वजह से कहाँ कमी आ रही है, क्या इन्हें चीज़ों को सही करना चाहिए, कितना पेशेंस रखना चाहिए, कितनी प्लानिंग करनी चाहिए, बस इसी चीज़ों की उधेड़ बुन में लगे रह जाते हैं। और और आपके पर्सन को कहीं ना कहीं ये चीज़ें समझ में भी आ रही है कि इनके साथ यहाँ पर क्यों हो रहा है ये चीज़ें। आपके पार्टनर को इन सब चीज़ों की वजह से जो इनकी लाइफ में ये चैलेंजेस, स्ट्रगल चल रही है ना, कहीं ना कहीं आपकी कदर समझ में आ रही है, आपकी इम्पोर्टेंस क्या है इनकी लाइफ में, वो चीज़ें इन्हें समझ में आ रही है। क्योंकि जब ये आपके साथ थे तो इनकी लाइफ यूँ स्टक नहीं थी, इनकी लाइफ चल रही थी, उसमें मूवमेंट था, कोई स्टैग्नेशन एनर्जी नहीं थी, हमेशा एक पॉजिटिविटी रहती थी इनके आसपास। ना ये कभी कंफ्यूज्ड होते थे, ना कभी इन्होंने अपने आप को आइसोलेशन में डाल रखा था। लेकिन आपके जाने के बाद तो सब चीज़ें जैसे थम सी गई हों, ऐसा अब आपके पर्सन को लगने लगा है। ठीक है, तो ओवरऑल आपके पर्सन के ये हालात हैं आपके जाने के बाद कि ये बहुत सारे चैलेंजेस फेस कर रहे हैं। ठीक है, जिसमें इन्हें सिर्फ और सिर्फ हार ही हार मिल रही है। और आपके पर्सन क्योंकि इन चैलेंजेस को फेस नहीं कर पा रहे हैं, जो मैं आपको ऑलरेडी बोल भी चुकी हूँ, इसीलिए इन्होंने अपने आप को गार्ड कर रखा है, अपने आप को हर्मिट मोड पे डाल रखा है, अपने आप को प्रैक्टिकल बना के दिखा रखा है कि भाई इनसे ज़्यादा प्रैक्टिकल कोई नहीं है, इनसे ज़्यादा दिमाग से काम करने वाला कोई नहीं है। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही है। समझ आपके पर्सन बिल्कुल रहे हैं, आपकी कदर भी समझ रहे हैं, आपकी इम्पोर्टेंस भी समझ रहे हैं। और हो सकता है आप अपने पर्सन से लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो या फिर ज्योग्राफिकली आप दूरियों पे भी हो, तो आपके पर्सन का दिल भी बहुत ज़्यादा करता है कि आपकी तरफ बढ़े, एक मूवमेंट आपकी तरफ लेकर आए, लेकिन कैसे लेकर आए ये चीज़ें आपके पर्सन को भी नहीं पता। यानी कि दोस्ती फिर से शुरुआत करी जाए, एक पॉजिटिविटी अपनी लाइफ में लेकर आई जाए, ये सब चीज़ों के बारे में थॉट तो इनके मन में आते हैं, लेकिन उस थॉट को कैसे इम्प्लीमेंट किया जाए ये चीज़ें आपके पर्सन को नहीं समझ में आ रही है। और उसका कारण ये है कि ये इस वक्त अपनी ही लाइफ में काफ़ी ज़्यादा जगल कर रहे हैं। इनकी लाइफ खुद इस वक्त में ना एक तरह से फ्लो में नहीं चल रही है, यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं। तो बेसिकली आपके पर्सन के साथ तो काफ़ी कुछ होता जा रहा है आपके ना होने के बाद, यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं ज़्यादा। काफ़ी बुरा हाल बेसिकली मुझे आपके पर्सन का यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो गाइस ये थी मेरी रीडिंग। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो, आप इस रीडिंग से कनेक्ट हो पाए हो। अगर रीडिंग पसंद आती है, कनेक्ट हो पाते हैं तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.